तो हम बात करते हैं फिजिक्स प्रिप्रेशन बुक्स के फॉर फॉर एमिस्टी सीटी एक्जाम ऐसे आपको बता तो कि बहुत सारी बुक्स है हमारे पास जो की प्रिप्रेशन के लिए काफी अच्छी है तो कुछ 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 ने मुझे गाइडलेंड किया कि कुछ सी बुक आपको मैं आज नौलेज देता हूँ जैसे कर बात करूँ मैं तो अरियन पॉप्लिकेशन के बुग काफी इंपॉर्ण होती है कंप्लिल डेफरेंस मैनुवल होता है हम में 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 चीटी एक्जाम का मैं के दिखषित की अरियन पॉप्लिकेशन बुग आती है जहाँ पर आ आप लोगों को मैंने केमिस्ट्री के लिए बताया वैसे ही आपके ABC पुब्लिकेशन हमारे थर्ड नमबर पे दिख रहा है आपको MST-CET ABC पुब्लिकेशन की बूग वो भी आप रेफर कर सकते हो MST-CET Physics की Marvel पुब्लिकेशन की आती है यह पूरा नहीं है Marvel पुब्लिकेशन एजी बापट का बूग आता है एजे बापट का है तो यह पूराना पुब्लिकेशन से तो इसके बारे में इसको अभी आप रेफर कर सकते हो अगर मैं बात करूँ वन आप दे बेस्ट बेस्ट बूग आप दे फिजिक्स की जिसको मैं एन्यूल अवार्ड दे सकता हूँ इस बूग के बारे में चाहाओ तो नैश्टन अवार्ड भी मिल सकता है इसको है न concept of physics है तो very important volume 1 by the SC Verma and volume 2 also by the SC Verma one of the best book for the physics preparation आप चाहो तो आपके teachers या आपके कोई भी seniors जो होगे उन लोगों को आप पूछ लो अगर आप लोगों को in case NEET या JEE का भी preparation करना है MST CET के साथ तो आपको SC Verma की book one of the best book होगी ever लेकिन गाइस आपको अगर NEET और JEE साथ में देना होगा तो आपके लिए books one of the best है इतनी बात आपको याद रखनी पड़ीगी SC Verma one of the best book for the physics इसके बारे मैं आपको काफी डिटेर्म में दसता हूँ उत्तम MST CET physics की book आती है ओके author का नाम नहीं लिखा गया यहां पर इस mismatch हो गया यहां पर author का नाम नहीं लिखा गया है तो यह जो book है यह काफी पुरा नहीं है उत्तम की लेकिन अगर आपको लेना है उत्तम MST CET physics की बारे book तो आप latest edition की book ले सकते हो जो की May 8 को आई है 2020 में तो आप latest book है वह आपको refer करना better रहेगा कैस कुछ बात है हम other subjects की भी कर लेते हैं जिसके for example आपको मैंने अजर एक्जाम के बारे बीएचे मेस बीएमेस के बारे में बताया था है ना बीएचे मेस हो गया बीएमेस हो गया other medical field जो होती है उनके लिए CET कोई applicable नहीं है guys okay मैंने आपको पहले starting में बता दिया था कि CET mostly आपको pharmacy and engineering exam के लिए applicable होती है तो engineering exam अगर आपको देनी है वो भी state level के college के level पे तो आप M.H.T. CET दो अगर आपको pharmacy करना है तो आप M.H.T. CET दो वो भी state level के engineering and pharmacy college के लिए तो ये बात आपने note कर ले रहा अब दिमाग में आपके question आ रहा होगा कि sir फिर B.M.S. और B.H.M.S. के लिए क्या है तो इस बात को आप दिमाग में बिठा लो कि need exam compulsory है सारे medical field के लिए फिर चाहे हो आप B.H.M.S. करो B.M.S. करो B.D.S. करो M.B.S. करो it means आप without need you cannot take a admission in the B.H.M.S. and B.M.S. exam उसके अंदर भी आप admission नहीं जा सकते है अब आप बात कोई कि sir इनका cut-off कितना आता है guys generally अगर government B.H.M.S. और B.M.S. कॉलेज का में अगर cut-off nearly देखू 2020 के exam के साब से तो ये कुछ जात ये बहुत कम है compass to B.D.S. and M.B.B.S. के okay M.B.B.S. से तो बोत नीचे है half and पकड़ो आप M.B.B.S. का सिधा सिधा अगर पकड़ना है हमको जिसे open category का हम 600 प्लस पकड़ते है M.B.B.S. के लिए and nearly 500 पकड़ते हम 450 प्लस पकड़ते है M.B.B.S. के लिए तो आपको B.H.M.S. B.M.S. का स्कोर आ जाता है 300 प्लस जनरल क्या टेकरी के लिए generally need का जो qualified होते है need exam वो काफी कम scoring पे qualify होते है guys मैं qualify होने की बात कर रहा हूँ qualify for the medical admissions medical में admission लेने के लिए last year का जो particularly 720 में से scoring था वो सिफ 128 था guys मतलब जिनको 128 प्लस मार्क्स थे वो सभी के सभी medical admission के लिए qualify हो गए थे वो बात अलग होती है कि आपको B.H.S. का scoring cut-off अलग है M.B.B.S. का scoring cut-off अलग है लेकिन आप किसी भी medical college में admission ले सकते हो on the basis of that score ओके तो जिसे की 128 प्लस अगर जिसनका score आया था लास्ट येर में उन्होंने कहीं भी भी admission लेली होगी private medical college बोलो जैसे की B.H.S. that is not possible for the B.D.S. and M.B.B.S. अगर आप लोगों को in case थोड़ा और extra knowledge दे दो मैं आपको medical science के बारे में need is only applicable for the Indians need आपको Indians के medical वो भी government medical college as well as private medical college के लिए applicable है अगर in case आपका scoring नहीं आता है उतना properly है आपको medical engineering college में admission होना चाहिए थी बड़ आपको government medical college नहीं मिला ना ही B.D.S. मिला ना ही M.B.B.S. मिला और आपकी इच्छा है hundred percent सरा में M.B.B.S. ही करना है अगर आपकी कोई ऐसी इच्छा है तो आप abroad universities abroad medical college में भी आप M.B.B.S. कर सकते हो लेकिन इसमें काफी पैसा ख़च हो जाता है और यह मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करूँगा आप लोगों को तो क्योंकि इसमें काफी रिक्स भी हो जाती है जनरली रिक्स मतलब बहुत ऐसा नहीं है कि रिक्स बहुत मतलब ज़्यादा कुछ security reason की रिक्स होगी वैसा कुछ नहीं होता बट मेरे हिसाब से इंडिया का medical जो knowledge है medical education जो है वो काफी इदर अलग तरीके से होता है मतलब ऐसा मान लो कि इंडिया का one of the best medical knowledge होता है compassed to other abroad countries है जनरली रिश्या के medical institute के हमारे पास काफी exams आती है उन लोगों की भी admission हो जाते है या बहुत से student यहां से admission ले रहते हैं abroad में MBS करने के लिए मेरे भी जान पेच्छा में काफी student ऐसे है कि जिन्होंने abroad में admission ले चुके MBS के लिए लेकिन गाइस यह इतना कुछ खास नहीं है तो इसलिए मैं आपको ज़्यादा रेफर नहीं करूँगा चलो तो यह इस लेक्चर को मैं dedicate करता हूँ अपने paris student के लिए सारे बच्चों आपके लिए बनाया है lectures I hope so आपको MSTCD की पूरी तरह जानकरी मिली होगी so thank you for watching guys and please यार subscribe कर दीजे channel को अगर नहीं subscribe किया होगा तो likes कर दीजे इसको और subscribe इसको सियाद में share भी कर दीजे अब जिन student को MSTCD का knowledge नहीं है मतलब क्या exam होती है क्या नहीं होता है किसी को पता ही नहीं नहीं होता को बड़ी बात नहीं है तो उनको यह share कर दो वीडियो काफी अच्छी तरह से उनका भी knowledge increment हो जाएगा so have a nice day guys आप जब भी lecture देख रहे हो good morning good afternoon good evening and good night everyone मिलते हम next lecture में next lecture आपका need और जाई के बारे में information के बारे में होगा तो MSTCD की जो all information है वो यहाँ पर हमारी खतम होती है तो I hope so आपको पूरी तर यह समझ में आ गया होगा तो हम next lecture में मिलते है guys everyone good bye